Hello friends, welcome to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा और सुंदर सा डिज़ाइन लेके आई हूँ। तो इस डिज़ाइन को बुनने के लिए मैंने ये वर्धमान वाली वूल ली है और ये टेन नंबर की सिलाई ली है। अगर आप इसको वर्धमान, ओसवाल, रैबिट, गंगा में बुनना चाहते हैं तो आप ये जो है नॉर्मल वूल होती है तो आप इसके अंदर दस नंबर की सिलाई यूज कीजिएगा। और आप इसको थ्री प्लाई में बुनना चाहते हैं तो आप यहाँ पे नौ नंबर की सिलाई यूज कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बुनना शुरू करते हैं। तो इस डिज़ाइन को बुनने के लिए मैंने यहाँ पे ये फाइव के मल्टीपल फंदे डाल के और चार फंदे प्लस किए हैं। जैसे पहले पाँच गिनिएगा, फिर से पाँच, फिर से पाँच, फिर से पाँच, लास्ट में हमारे चार फंदे रहने चाहिए, तो हमारा डिज़ाइन अच्छे से एडजस्ट हो जाएगा। डिज़ाइन बनाने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बुनना शुरू करते हैं। इस डिज़ाइन को आप लेडीज कार्डिगन में, लेडीज जैकेट में, बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में, Gents sweater में बहुत ही प्यारा डिज़ाइन बन के आएगा। तो मैंने ये चार सिलाइयों का एक उल्टे एक सीधे का बॉर्डर बनाया है और अगर आपने किसी प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हैं तो आप बॉर्डर के बाद फंदे बढ़ा लीजिएगा। फिर एक सिलाई उल्टी बुनने के बाद यहाँ से हम डिज़ाइन बनाना शुरू करेंगे। तो देखिए बहुत ही आसान डिज़ाइन है और Gents sweater के लिए तो ये एकदम परफेक्ट डिज़ाइन है। तो यहाँ से फर्स्ट रो है, इस रो को हम बनाएंगे तो चार फंदे हम उल्टे बनाएंगे, ऐसे उल्टे फंदे बना लेंगे। तो चार फंदे उल्टे। अब धागा पीछे करेंगे। अब जो ये सीधा फंदा है, पांचवा फंदा है, इसको यहाँ से नहीं बुनेंगे, एक होल नीचे से बुनेंगे, यहाँ से इसको यहाँ से सीधा फंदा बुन लेंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और जो ये हमने पांच फंदे बुने हैं इन्हीं पांच फंदों को फिर से रिपीट करेंगे। तो चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। फिर से धागा पीछे करेंगे और ये पांचवें फंदे को यहाँ से नहीं बुनेंगे, जो ये नीचे होल नजर आता है यहाँ से सेकंड होल से इसको बुनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे फिर से उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। धागा पीछे करेंगे। अब जो ये फंदा है इसको सेकंड होल से यहाँ से बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और लास्ट के चार फंदे उल्टे। तो ये हमारी राइट साइड से फर्स्ट रो बन के कंप्लीट हुई। चार फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, चार फंदे उल्टे, एक सीधा, चार उल्टे, एक सीधा, चार उल्टे, ऐसे बनाते हुए फंदों को एडजस्ट करेंगे। जो सीधा फंदा है उसको सेकंड होल से बनाएंगे। अब आएंगे हम सेकंड रो पे। तो देखिए फ्रेंड्स, जो फंदा यहाँ से जैसा नजर आएगा बैक साइड में पूरे प्रोजेक्ट में उसको वैसे ही बुनते जाएंगे। तो ये चार फंदे यहाँ से उल्टे हैं तो बैक साइड से ये सीधे नजर आएंगे। तो ये चार फंदे हम यहाँ पे सीधे बनाएंगे, दो, तीन, चार। अब ये फंदा उल्टा नजर आता है, ये सीधी तरफ से सीधा था तो बैक साइड से उल्टा बनेगा। फिर धागे को पीछे करेंगे, फिर से ये चार फंदे सीधे नजर आएंगे तो यहाँ से इनको सीधा बनाएंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे और ये फंदा उल्टा नजर आएगा तो इसको उल्टा बनाएंगे। अब धागा पीछे करेंगे, फिर से ये चार फंदे सीधे नजर आएंगे तो इनको सीधा बनाएंगे। दो, तीन, चार। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और ये फंदा उल्टा नजर आएगा तो इसको उल्टा बनाएंगे। धागा पीछे करेंगे, फिर से चार फंदे सीधे। तो बैक साइड से हमारी सेकंड रो बन के कंप्लीट हुई। चार फंदे सीधे बनाए, एक फंदा उल्टा बनाया। अब आएंगे हम राइट साइड में थर्ड रो में। तो अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, चार फंदे हमारे उल्टे हैं, एक फंदा सीधा है। जो सीधे फंदे के साथ में दोनों तरफ फंदे हैं इनको उल्टा बनाएंगे और बीच के जो दो फंदे हैं इनको सीधा बुनेंगे। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, थर्ड रो में एच स्टिच है, उल्टा बुनेंगे, धागे को पीछे करेंगे। अब जो ये चार फंदे थे, एक फंदा उल्टा बुन लिया, ये बीच के दो फंदे हम यहाँ पे सीधे बुनेंगे, एक, दो। अब जो ये फंदा उल्टा है इसको उल्टा बनाएंगे। अब ये सीधा फंदा है, धागा पीछे करेंगे, इस सीधे फंदे को सेकंड होल से यहाँ से बुनेंगे ऐसे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को उल्टा बुनेंगे। तो जो सीधा फंदा है इसके दोनों तरफ फंदे हैं जो ये उल्टे बनाए जाएंगे। और अब जो आगे दो फंदे हैं धागा पीछे करते हुए इनको सीधा बुनेंगे, एक, और दो। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से ये सीधा फंदा है बीच में, दोनों तरफ उल्टे फंदे हैं तो इन उल्टे फंदों को उल्टा बनाएंगे। ये सीधा फंदा है तो यहाँ से सेकंड होल से सिलाई डाल लेंगे और इसको सीधा बना लेंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, ये सीधा फंदा बुनने के बाद जो फंदा है इसको उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे तो जो चार फंदे हमारे बीच में उल्टे हैं तो फर्स्ट फंदे को उल्टा बुनेंगे, दो बीच के सीधे बुनेंगे, फोर्थ फंदे को फिर से सीधा बनाएंगे, उल्टा बनाएंगे। तो ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे, अब फिर ये फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे। अब ये सीधा फंदा है, इसको सेकंड होल से यहाँ से सिलाई डाल लेंगे नीचे से और इसको सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे। अब ये दो फंदे सीधे, चार फंदों में से बीच के दो फंदे सीधे बनाएंगे, साइड के दोनों उल्टे बनाएंगे। ये थर्ड रो बन के कंप्लीट हुई। अब आएंगे हम फोर्थ रो पे रॉन्ग साइड में। तो अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो फंदा जैसा आपको नजर आएगा उसको वैसा ही बनाते जाएंगे। तो ये फंदा हमको सीधा नजर आता है तो इसको सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये दो फंदे उल्टे नजर आते हैं तो इनको उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे। ये फंदा सीधा नजर आता है तो इसको सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे। ये उल्टा है तो उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे। अब ये फंदा सीधा दिखता है तो इसको सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे फिर उल्टे नजर आएंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, ये फंदा सीधा दिखाई देगा तो इसको सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, ये एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, फिर से ये फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे। अब फिर दो फंदे उल्टे। तो बैक साइड में पूरे ही प्रोजेक्ट में जो फंदा आपको जैसा नजर आएगा उसको वैसा ही बनाते जाएंगे। धागा पीछे करेंगे, ये फंदा सीधा है इसको सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से दो उल्टे नजर आएंगे, फिर से धागा पीछे करेंगे, लास्ट का फंदा सीधा नजर आएगा तो सीधा बनाएंगे। ये फोर्थ रो हमारी बन के कंप्लीट हुई। अब फिर दोबारा से डिजाइन डाल लेंगे तो यहाँ से फिर से जैसे फर्स्ट रो डाली थी ऐसे ही बना लेंगे। तो चार फंदे फिर से उल्टे बनाएंगे, एक दो तीन चार, धागा पीछे करेंगे, दोबारा से डिजाइन स्टार्ट हो चुका है। अब नीचे वाले होल से सिलाई डाल लेंगे और सीधा फंदा बुन लेंगे, धागा अपनी तरफ, फिर से चार फंदे उल्टे, एक दो तीन, चार। धागा पीछे, फिर से ये सीधा फंदा है, इसके नीचे वाले होल से सिलाई डाल लेंगे और यहाँ से फंदा बुन लेंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। धागा पीछे करेंगे, फिर से ये सीधा फंदा है तो इसको यहाँ से बुन लेंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, चार फंदे फिर से उल्टे। तो ये डिज़ाइन मैंने दोबारा से स्टार्ट करके दिखा दिया है ताकि आपको दोबारा डिज़ाइन डालने में परेशानी ना हो। तो देखिए फ्रेंड्स, जब आप चार चार सिलाइयों को रिपीट करेंगे तो आपका इस तरह से बहुत ही प्यारा सा और सुंदर सा डिज़ाइन बन के आ जाएगा। सिर्फ उल्टे और सीधे फंदे हैं, बहुत ही प्यारा और बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन ये बन के आएगा और बैक साइड से ये ऐसे नजर आएगा। दोनों तरफ से बहुत ही अच्छी बुनाई इसकी आई है। इसको आप लेडीज़ कार्डिगन में, लेडीज़ जैकेट में, Gents sweater के लिए बहुत ही परफेक्ट डिज़ाइन है और बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसको डाल सकते हैं। बनने के बाद बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बन के आता है। चार सिलाइयों में बन के कंप्लीट हो जाता है, राइट साइड से बनना शुरू होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर कीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको हमारा ये डिज़ाइन कैसा लगा। Thank you.